बहुत स्वागत है आपका एक छोटे से अमेजिंग टॉपिक के साथ में, which is plasmolysis. अगर मैं बात करूं आपको प्लांट सेल के बारे में, तो अगर हम ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन के हिसाब से देखें कि किसी भी सेल का क्या बिहेवियर होगा, तो हमारे पास तीन अलग टाइप के सॉल्यूशंस हो सकते हैं। We can have isotonic solution, we can have hypertonic solution and we can have hypotonic solution. Isotonic solution में अगर मैं अपनी सेल को रखती हूं बच्चे, तो there is no net flow, there is no net flow of movement. Hyper से आप याद रखना, एक सिंपल से ट्रिक से आपको समझा रही हूं। हाइपर माने मोर, अब मोर क्या? More solute. If I'm going to put a cell into hypertonic solution, that cell will shrink itself. वो shrink होना शुरू हो जाएगी। Hyper means more solute, hypo means less. Less क्या? Less is solute. ये less solute कहां पे प्रेजेंट है? ये सेल के बाहर की हम बात कर रहे हैं। सॉल्वेंट तुम्हारा ज्यादा है, बाहर में ज्यादा सॉल्वेंट, अंदर में कम solvent, which means your solvent will move from outside to the inner side. There will be endosmosis and it will swell up. आप एक प्लांट सेल को रख रहे हैं हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में, जिसकी वजह से उसका प्रोटोप्लाज्म श्रिंक हो रहा है, उसको आप प्लाज्मोलाइज्ड सेल कह देते हैं। उसको हमने बोला बच्चे plasmolysed cell. Hello everyone, we are live and I welcome you all to Infinity Learn NEET by Shri Chaitanya. बहुत स्वागत है आपका एक छोटे से अमेजिंग टॉपिक के साथ में, which is plasmolysis. Plasmolysis में प्लांट कैसे बिहेव करता है? प्लांट को आप हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में रख रहे हैं या हाइपोटोनिक में, वेरी कंफ्यूजिंग। और क्या ये रिवर्सिबल प्रोसेस है? क्या मेरी जो प्लाज्मोलाइज्ड सेल है उसको मैं किसी भी तरीके से वापस से उसके साइज को रिगेन करवा सकती हूँ? Let's understand all these things in today's lecture. तो बच्चे, plasmolysis एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड इंपॉर्टेंट से ज्यादा कंफ्यूजिंग आप बच्चों को लगता है, क्योंकि इतना समझने वाली इसमें चीजें हैं कि जो प्लाज्मोलाइज्ड सेल होती है वो किस सॉल्यूशन में रखने के बाद बनती है। तो आज आपकी सारी क्वेरीज को हम लेंगे और कोई भी इसके बाद आपको सवाल बच जाता है तो आप कॉमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। I will personally see every comment of yours और आपको आंसर भी उसका मिल जाएगा। So let's get started. Plasmolysis होता क्या है? अगर मैं बात करूं आपको प्लांट सेल के बारे में, तो अगर हम ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन के हिसाब से देखें कि किसी भी सेल का क्या बिहेवियर होगा, तो हमारे पास तीन अलग टाइप के सॉल्यूशंस हो सकते हैं। We can have isotonic solution, we can have hypertonic solution and we can have hypotonic solution. तो पहले plasmolysis पे जंप करने से पहले हम समझ लेते हैं एक बेसिक चीज को कि तीन टाइप ऑफ सॉल्यूशंस क्या होते हैं, अगर मैं अपनी सेल को हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में रखती हूं तो उस सेल का स्वेलिंग होती है या वो श्रिंक हो जाता है। पहले हम समझते हैं बेसिक से। तो आपके तीन अलग टाइप के सॉल्यूशंस हो सकते हैं। The first one is my dear kids isotonic. सबसे पहला आ जाता है आपका आइसोटोनिक सॉल्यूशन। दूसरा होता है मेरे बच्चे hypertonic solution, hypertonic solution, and third आ जाता है आपका hypotonic solution. Hypertonic and then we have hypotonic solution. क्या होते हैं ये तीन सॉल्यूशन, let's understand. अगर मैं बात करूं आइसोटोनिक की, तो सपोजिंगली ये मेरा एक बीकर है, उस बीकर में मैंने अपनी सेल को रखा हुआ है और मैं कहती हूं कि ये सॉल्यूशन जो है वो आइसोटोनिक सॉल्यूशन है, which means it is having the same concentration. इसकी जो कॉन्सेंट्रेशन है वो एग्जैक्टली सिमिलर है to that of the cell. तो सेल में जितना सोल्यूट का कॉन्सेंट्रेशन है उतना ही बाहर इस सॉल्यूशन में प्रेजेंट है, एग्जैक्टली सिमिलर। तो अगर वैसा ही कॉन्सेंट्रेशन है, वही ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन है, तो क्या कोई नेट फ्लो ऑफ मॉलिक्यूल्स हो पाएगा? Answer is no. तो आइसोटोनिक सॉल्यूशन में अगर मैं अपनी सेल को रखती हूं बच्चे, तो there is no net flow, there is no net flow of movement. कहीं पे भी कोई मूवमेंट आपको नहीं देखने को मिलेगी। चलते हैं दूसरे केस पे। Second is hypertonic and then we have the hypotonic. Hyper से आप याद रखना, एक सिंपल से ट्रिक से आपको समझा रही हूं। हाइपर माने मोर, अब मोर क्या? मोर सोल्यूट। तो बच्चे अगर मैंने अपनी सेल को रख दिया है एक बीकर में, ये मेरा बीकर है, ये मेरी सेल है, तो सेल के जो बाहर का सॉल्यूशन है ना, इसमें ज्यादा सोल्यूट है, so more solute is present over here. अब आप सोचिए सोल्यूट ज्यादा है मतलब सॉल्वेंट कम होगा। तो बाहर की अगर मैं बात करूं, यहां पे there is presence of less solvent, solvent आपका कम हो जाता है। तो इस सेल को मैंने रखा एक ऐसे सॉल्यूशन में जिसका सोल्यूट ज्यादा है एंड सॉल्वेंट कम है then the cell. Cell के अंदर सोल्यूट कम एंड सॉल्वेंट ज्यादा, सेल के बाहर more solute and less solvent. Solvent का मूवमेंट होता है हमेशा from its higher concentration to its lower concentration. ज्यादा कहां पे है? यहां पे आपका ज्यादा है, यहां पे आपका कम है। So what do you think, कहां से कहां पे आपका पानी मूव करना शुरू करेगा, कहां पे आपका सॉल्वेंट मूव करना शुरू करेगा? तो हम कलर चेंज कर लेते हैं, थोड़ा ड्रामेटिक इफेक्ट आता है इससे। तो यहां पे मेरा सॉल्वेंट ज्यादा है, यहां मेरा सॉल्वेंट कम है, हायर से लोअर की तरफ मूव करना शुरू होगा। पहले ही आपको समझा चुकी हूं, which means it will move out of the cell, cell से बाहर आना शुरू होगा।
देख करके प्रोसेस क्या समझ में आ रही है, जो आपके सेल के बाहर सॉल्वेंट आ रहा है, this process my dear kids is called as exosmosis. Yes और नो? इसको हम एक्सोस्मोसिस कह देते हैं। अब सोचिए एक सेल से सारा सॉल्वेंट बाहर निकल गया तो जो वो सेल है वो स्वेल हो जाएगी या वो श्रिंक होगी? It will shrink itself. तो जब इस सेल से सॉल्वेंट बाहर जाना शुरू होगा तो this particular cell will shrink. तो बच्चे क्या मैं बोल सकती हूं, if I am going to put a cell into hypertonic solution, that cell will shrink itself, वो श्रिंक होना शुरू हो जाएगी। करेक्ट बात है। अब देखते हैं हाइपोटोनिक क्या होता है जी। Hypotonic just opposite of your hypertonic. Again मेरे पास बीकर है, बीकर में मैंने अपने एक सेल को रखा। Now hyper means more solute, hypo means less, less क्या? Less is solute. ये लेस सोल्यूट कहां पे प्रेजेंट है? ये सेल की बाहर की हम बात कर रहे हैं। तो ये जो सोल्यूशन मेरा यहाँ पे प्रेजेंट है बच्चों, यहाँ पे there is less solute, यहाँ पे सोल्यूट कम है, which means यहाँ पे सॉल्वेंट ज्यादा है, solvent is on the higher side. तो बाहर में सॉल्वेंट ज्यादा है, सेल के अंदर सॉल्वेंट कम है। What do you think, कहां से कहां पे मूवमेंट होगी? बोलिए ma'am, the movement is always from its higher concentration to its lower concentration. तो यहां पे है सॉल्वेंट ज्यादा, यहां है कम, which means your solvent will start moving into the cell, cell के अंदर मूव करना शुरू करेगा लाइक this. अब सेल के अंदर मूव किया मतलब क्या हुआ? एंडोस्मोसिस। एक्सो मींस बाहर, बाहर जाना शुरू हुआ, एंडोस्मोसिस मतलब अंदर आना शुरू होगा, तो it is your endosmosis. अब आप सोचिए इस सेल के अंदर अगर सॉल्वेंट की मूवमेंट हो रही है तो सेल स्वेल्ड अप हो जाएगा या श्रिंक हो जाएगा? This cell will swell itself. तो यहां पे हो जाएगी इस सेल की स्वेलिंग, ये हो गया आपका स्वेल अप, राइट। तो मैंने आपको समझाया कि तीन आपकी ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन के हिसाब से सॉल्यूशंस बनते हैं। We can have number one isotonic, we can have number two hypertonic, we can have number three which is hypotonic. What is isotonic? अगर मैं अपनी सेल को एक ऐसे सॉल्यूशन में रख दूं जिसकी कॉन्सेंट्रेशन सेम है, सोल्यूट या सॉल्वेंट उससे ज्यादा नहीं है, in that case there will be no net flow of movement. उस केस में इस सेल को आप फ्लैसिड सेल बुला देते हैं, आप इसको फ्लैसिड सेल बुला देते हैं। Then comes hypertonic. अगर मैंने सेल को रखा ऐसे सॉल्यूशन में जहां पे कि आपका सोल्यूट ज्यादा है, सॉल्वेंट कम है, और सेल के अंदर तो आपका सॉल्वेंट ज्यादा हुआ, which means your movement of the solvent will always from higher to its lower concentration. यहाँ पे ज्यादा है, यहाँ कम है, बाहर पानी आना शुरू हो जाएगा, which means exosmosis हो रहा है नंबर वन, और जो सेल है आपकी वो श्रिंक करना शुरू कर जाएगी। Then we have the number three which is hypotonic. तो मैंने अपने सेल को रखा है ऐसे, एक ऐसे सॉल्यूशन में जिसमें लेस सोल्यूट प्रेजेंट है। अगर लेस सोल्यूट प्रेजेंट होगा उस केस में what will happen कि बाहर में तुम्हारा लेस सोल्यूट है, सॉल्वेंट तुम्हारा ज्यादा है, बाहर में ज्यादा सॉल्वेंट, अंदर में कम solvent, which means your solvent will move from outside to the inner side, there will be endosmosis and it will swell up. मेरी बात आई समझ? ये तीनों सॉल्यूशंस में अगर मैं सेल को रखती हूं तो सेल के साथ क्या कहानी घटित होने वाली है ये हम समझ चुके हैं। तो हम आगे चलते हैं, plasmolysis होता क्या है। तो अगर बच्चों मैं अपनी प्लांट सेल को अगर मैं अपनी प्लांट सेल को रख देती हूं हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में, तो उस प्लांट सेल को मैं कह देती हूं प्लाज्मोलाइज्ड सेल। उसको मैं कहती हूं प्लाज्मोलाइज्ड सेल। ऐसा मैंने क्यों बोला, let's understand, समझते हैं जी। तो मैंने कहा बच्चों अगर मैंने अपनी प्लांट सेल को प्लांट सेल को रख दिया है हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में, तो उसके साथ क्या हश्र होने वाला है। अब आप खुद सोचिए, मैम ने कहा था hypertonic solution, hyper means ma'am more more solute, तो सेल के बाहर सोल्यूट ज्यादा है एंड सॉल्वेंट जो है वो कम है, which mean cell के अंदर सॉल्वेंट ज्यादा है, तो सेल के अंदर से बाहर उसका मूवमेंट होना शुरू होगा, which means there will be exosmosis, और एक्सोस्मोसिस का रिजल्ट ये होगा कि जो वो सेल है वो श्रिंक होना शुरू हो जाएगी। अब यार कहानी ये आती है कि जो प्लांट सेल है वो कैसे श्रिंक हो सकती है, because we do have the cell wall, हमारे पास तो सेल वॉल प्रेजेंट है जो कि सेल्यूलोज से मिलकर के बनी हुई है, right, which means cell wall तो श्रिंक नहीं हो सकता, तो what will happen, what will happen, its protoplasm, इसका जो प्रोटोप्लाज्म है वो श्रिंक होना शुरू हो जाएगी। प्रोटोप्लाज्म जो श्रिंक हो रहा है उसको आप प्लाज्मोलाइज्ड सेल कहते हैं। तो what exactly is plasmolysis? It is a process in which आप एक प्लांट सेल को रख रहे हैं हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में, जिसकी वजह से उसका प्रोटोप्लाज्म श्रिंक हो रहा है, उसको आप प्लाज्मोलाइज्ड सेल कह देते हैं। उसको हमने बोला बच्चे प्लाज्मोलाइज्ड सेल, राइट। अब आप खुद सोचिए, जो सेल श्रिंक हो चुका है, मेरा प्रोटोप्लाज्म साइड से श्रिंक होना शुरू हो गया है, क्या मैं वापस से इसके साइज को रिगेन कर सकती हूं? Is there any chances कि जो मेरी प्लाज्मोलाइज्ड सेल है उसको मैं डीप्लाज्मोलाइज्ड कर पाऊं किसी तरीके से? क्या मैं इसको वापस इसकी ओरिजिनल शेप एंड साइज में लेकर के आ सकती हूं? The answer is yes, of course we can do. So what is this deplasmolyzed cell? What is this deplasmolyzed cell? बच्चों, अगर मैं अगर मैं इस प्लाज्मोलाइज्ड सेल को रख दूं हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में, तो आप सोचिए अगर मैंने इसको हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में रखा, hypo means less solute, more solvent, तो सेल के बाहर सॉल्वेंट ज्यादा है, सेल के अंदर कम है, there will be endosmosis. तो ये रखते के साथ होगा क्या, एंडोस्मोसिस होना शुरू होगा, और जैसे ही एंडोस्मोसिस हो जाएगा what will happen, जो श्रिंक हुआ था मेरा प्रोटोप्लाज्म वो वापस से अपने नॉर्मल शेप एंड साइज में आना शुरू हो जाएगा, which means it it will start to swell up, वो स्वेल होना शुरू हो जाएगा। और जब मैंने अपनी प्लाज्मोलाइज्ड सेल को हाइपोटोनिक में डाल दिया तो मेरी सेल जो है अपनी नॉर्मल शेप एंड साइज को रीगेन करना शुरू कर देगी। उसको मैंने कहा डीप्लाज्मोलाइज्ड सेल, डीप्लाज्मोलाइज्ड। तो ये प्रोसेस जो है plasmolysis का, क्या मैं बोल सकती हूं that this is a reversible process? Yes, of course it is your reversible process. Very important question, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है कि plasmolysis आपका रिवर्सिबल प्रोसेस होता है या नहीं होता है। ऑलराइट बच्चों, तो आज हमने समझा इस छोटी सी क्लास में कि plasmolysis क्या होता है और plasmolysis के बेसिस हमने समझे कि आइसोटोनिक सॉल्यूशन क्या है, हाइपोटोनिक क्या है, हाइपरटोनिक क्या है। अगर मैं किसी सेल को हाइपरटोनिक में रखती हूं तो वो सेल स्वेल अप हो जाती है या श्रिंक हो जाती है। अगर मैं किसी सेल को हाइपोटोनिक में रखती हूं तो उसके साथ क्या हश्र होता है। तो बच्चे ऐसे ही सेशंस के लिए आप जुड़े रहें हमारे साथ में। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, don't forget to press the bell icon ताकि आपके पास नोटिफिकेशंस आते रहे, एंड लाइव क्लासेस आप जरूर ज्वाइन कीजिए। इसके अलावा कुछ भी आपके सवाल हो, कोई टॉपिक आप मुझसे पढ़ना चाहते हो तो I will be very happy to see those topics, और वो सारे टॉपिक्स मैं आपको वन बाय वन करके पढ़ाती हुई चली जाऊंगी। आप कमेंट सेक्शन में जरूर मुझे बताना कि क्या आप नेक्स्ट टॉपिक पढ़ना चाहते हैं। Alright everyone, see you in the next class. Till then, lots of love and sending lots of blessings to all of you. Bye everyone.